आज हम इस लेक्चर में coordinate system के बारे पढ़े बारे में पढ़ेंगे कि coordinate system क्या होता है। ओके, तो coordinate system किसे कहते हैं हम? coordinate system कि जब हम इस तरह का वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस लेते हैं, ओके, तो इसे हम टू डायमेंशनल और टू डी जो है तो coordinate system बोल सकते हैं। ये हमारा एक्स एक्सिस होता है और ये वाई एक्सिस होता है। ओके, और यहाँ पर अगर हमको कोई पॉइंट लेना है किसी भी, कहीं पर भी, ये चार क्वाड्रेंट होते हैं इसके। ओके, तो अगर हमको यहाँ पर कोई पॉइंट लेना है तो ये पॉइंट को हम एक्स कॉमा वाई से रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब ये कि भाई इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो यहाँ पर है, यहाँ से ये एक्स डिस्टेंस है, और ये यहाँ से जो है अगर हम ऐसा जाएंगे तो ये वाई डिस्टेंस है। वाई डिस्टेंस, वाई एक्सिस पे आने वाला वाई डिस्टेंस, एक्स एक्सिस पे आने वाला एक्स डिस्टेंस। इस तरह एक्स और वाई ये हमारे कोऑर्डिनेट होते हैं इस पॉइंट के। ओके, तो एक्स और वाई जो कोऑर्डिनेट है, ये कोऑर्डिनेट को हम एक स्पेशल नाम देते हैं जिसे कहते हैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट। इसे कहते हैं कार्टेशियन coordinate system. किसे कार्टेशियन coordinate system कहेंगे हम? जिसमें हम कोई भी पॉइंट को रिप्रेजेंट करने के लिए एक्स कॉमा वाई या फिर एक्स और वाई को यूज़ कर रहे हैं वेरिएबल एज अ वेरिएबल, तो उसे हम कार्टेशियन coordinate system कहते हैं। इसमें एक्स कॉमा वाई आते हैं। ओके, इस तरह। उसी तरह coordinate system एक दूसरा भी होता है, दूसरे टाइप का, जिसे हम दूसरा नाम देंगे। तो फिर से मैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना रहा हूँ यहाँ पर। ओके, ये एक्स एक्सिस है हमारा और ये वाई एक्सिस है। ओके, ठीक है। तो और इसमें हम यहाँ पर एक पॉइंट ले रहे हैं, जिस तरह हमने ऊपर लिया था उसी तरह हम यहाँ पर ले रहे हैं। और इसमें अब एक्स और वाई यूज़ नहीं होंगे। जो ओरिजिन से इस पॉइंट का डिस्टेंस है, ओके, इसे हम आर बोलेंगे, ठीक है। और ये जो लाइन ने पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ एंगल बनाया उसे हम थीटा बोलेंगे। और इस तरह हमारे पास दो वेरिएबल आ रहे हैं, एक आर एक थीटा, ठीक है। तो आर कॉमा थीटा, जिस तरह मैं एक्स और वाई लिख रहा हूँ उसी तरह ब्रैकेट में आर कॉमा थीटा लिख रहा हूँ। ओके, तो इस coordinate system को कहते हैं पोलर coordinate system. इसे हम पोलर कोऑर्डिनेट कहते हैं, जिसमें हम आर यूज़ करते हैं। आर क्या है? किसी भी पॉइंट का ओरिजिन से डिस्टेंस, और दूसरा कोऑर्डिनेट है इसका थीटा, जो कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ वो लाइन, वो पॉइंट से जो हमने लाइन ज्वाइन की है ओरिजिन को, वो लाइन बना रहा है। ओके, तो इस तरह ये पोलर coordinate system रहेगा, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन ये है कि भाई हम इस तरह के अलग अलग coordinate system क्यों यूज़ करते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कोई भी पॉइंट को हमको रिप्रेजेंट करने के लिए एक्स और वाई लग रहा है। ओके, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर आर और थीटा लग रहा है। ओके, अब हम कंसिडर करते हैं कि आ, एक पार्टिकल है जो सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है। ओके, एक पार्टिकल है जो सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है। तो अब अगर वो सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है तो अब हमको उसकी पोजीशन बताना है। ठीक है, अब हमको उसकी पोजीशन बताना है। तो हम पहले क्या करते हैं, कार्टेशियन coordinate system लेते हैं। ठीक है, कार्टेशियन coordinate system में जब पार्टिकल ऐसा घूम रहा है तो जब वो पार्टिकल यहाँ होगा तो एक्स और वाई बदल जाएगा, यहाँ होगा एक्स वाई बदल जाएगा, यहाँ होगा एक्स वाई चेंज होता जाएगा। कंटिन्यूस जो है तो एक्स और वाई चेंज हो रहा है। ठीक है, कंटिन्यूस जो है तो एक्स और वाई चेंज हो रहा है। तो मतलब जब पार्टिकल सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है और हम कार्टेशियन coordinate system use कर रहे हैं किसके लिए, उसकी पोजीशन बताने के लिए, तो हमको वहाँ पर दो कोऑर्डिनेट की ज़रूरत पड़ रही है, दो वेरिएबल की ज़रूरत पड़ रही है, एक्स और वाई। ठीक है, एक्स भी चेंज हो रहा है, वाई भी चेंज हो रहा है। अब वही चीज़ हम यहाँ देखते हैं पोलर कोऑर्डिनेट के अंदर कि पार्टिकल सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है, आर जो है तो फिक्स रहेगा उसका डिस्टेंस और सिर्फ थीटा चेंज होगा। ओके, तो जब हम इसकी पोजीशन बताएंगे तो हमको सिर्फ एक कोऑर्डिनेट की ज़रूरत पड़ेगी थीटा की। ठीक है, तो दोनों coordinate system में हमने एक पर्टिकुलर एग्जांपल लिया सर्कुलर मोशन, और उसमें हमने ये देखा कि जब पार्टिकल सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में दो वेरिएबल की ज़रूरत पड़ रही है और दोनों जो है तो वेरिएबल है, दोनों चेंज हो रहे हैं, जबकि पोलर कोऑर्डिनेट के अंदर आर फिक्स है, कांस्टेंट है और सिर्फ थीटा चेंज हो रहा है। अगर हमको सिर्फ थीटा पता है, आर तो फिक्स वैल्यू है, ओके, तो हम उसकी पोजीशन बता सकते हैं कि वो कहाँ पर है। तो मतलब ये हुआ कि जब हम पार्टिकल के लिए, सर्कुलर मोशन वाले पार्टिकल के लिए पोलर कोऑर्डिनेट यूज़ करेंगे तो सिर्फ एक ही वेरिएबल उसमें चेंज हो रहा है, एक ही वेरिएबल आ रहा है, बाकी तो दूसरा वेरिएबल कांस्टेंट आ रहा है। तो मतलब जब कभी भी नंबर ऑफ वेरिएबल कम होते हैं तो कैलकुलेशन ईजी हो जाता है। इसलिए हम सर्कुलर मोशन में पार्टिकल को परफॉर्म करने के लिए पोलर कोऑर्डिनेट यूज़ करेंगे रिप्रेजेंट करने के लिए। ओके, तो इसीलिए coordinate system जो है तो अलग अलग बनाए गए हैं ताकि हम नंबर ऑफ वेरिएबल को डिक्रीज़ कर सकें, नंबर ऑफ वेरिएबल जो है तो कम ले सके ताकि हमारा कैलकुलेशन ईजी हो। जब कभी भी कोई भी कैलकुलेशन में नंबर ऑफ वेरिएबल कम हो जाते हैं तो हमारा कैलकुलेशन ईजी हो जाता है। जैसे डेरिवेटिव है, इंटीग्रेशन करते हैं हम, ऐसे बहुत सारी जगह पे जब वेरिएबल कम होंगे तो हमारा कैलकुलेशन ईजी होता है। ठीक है, यही इसका मेन पर्पज़ है, यही इसका मकसद है कि हम अलग अलग कोऑर्डिनेट coordinate system जो है तो यूज़ करते हैं। ओके, चलो अब हम वापस इस पर आते हैं कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट और पोलर कोऑर्डिनेट दोनों में क्या रिलेशन होता है। ओके, तो x is equal to r cos theta, एक्स का इस तरह जो है तो हम पोलर कोऑर्डिनेट में हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर मैंने आर लिखा है, यहाँ थीटा लिखा है। उसी तरह y equal to r sine theta, ठीक है, ये दो रिलेशन हमको मिलते हैं। फिर उसी इस इन दोनों ही रिलेशन से हमको आर मिलता है under root of x square plus y square, और इसी दोनों इक्वेशन से, ऊपर के दो इक्वेशन से थीटा मिलता है हमको tan inverse of y upon x, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ये जो दो रिलेशन है, ये दो रिलेशन से कार्टेशियन कोऑर्डिनेट से हम पोलर कोऑर्डिनेट फाइंड आउट कर सकते हैं। देखो यहाँ पर एक्स है, एक्स वाई है, एक्स है, वाई है, ओके, और यहाँ से हम थीटा निकाल रहे हैं, ठीक है। तो हमको क्वेश्चन कुछ इस तरह होता है कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट दिए हुए होते हैं और हमको पोलर कोऑर्डिनेट निकालना है। एक एग्जांपल हम देखते हैं इस पर, ओके। तो x comma y equal to three comma three, ठीक है। अब हमको बोला है फाइंड पोलर कोऑर्डिनेट, मतलब आर और थीटा हमको पता करना है, ओके। तो आर इक्वल टू क्या रहेगा, अंडर रूट में जैसा फार्मूला है x square plus y square, तो x three square three square, okay, under root of nine plus nine is equal to two into nine, मतलब two nine plus nine two into nine, और नाइन का अंडर रूट निकलता है इसलिए three under root two. R हमने इजीली कैलकुलेट कर लिया, ओके। उसी तरह हम थीटा भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो tan theta is equal to y upon x, ठीक है, tan इनवर्स मैंने इधर लिखा है tan थीटा को भी, ठीक है। तो theta is equal to tan inverse of y upon x, ठीक है, tan इनवर्स ऑफ वाई भी थ्री है, एक्स भी थ्री है, okay, tan inverse of one, तो थीटा हमको मिल रहा है tan इनवर्स ऑफ वन, मतलब tan थीटा किस एंगल पे उसकी वैल्यू वन होती है, तो 45 पे, ओके, तो 45, जिसको हम पाई बाय फोर भी कह सकते हैं रेडियन में, ओके। तो देखो यहाँ पर हमने आर भी फाइंड आउट कर लिया, थीटा भी मालूम कर लिया। तो r comma theta equal to bracket में हम लिखेंगे three under root two comma forty five, इस तरह, ठीक है। तो ये है हमारा coordinate system कार्टेशियन और कार्टेशियन coordinate system और पोलर coordinate system.